बिकवाली कमजोर पड़ने व मांग बेहतर होने से चालू सप्ताह के दौरान चने की कीमतों में अच्छी बढ़ोतरी दर्ज की गई। नेफेड द्वारा 2023 चना बिक्री टेंडर बंद किए जाने से चने में स्टॉकिस्टों व दाल मिलर्स की सक्रियता बढ़ी है, जिससे चने की बढ़ती कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है। नाफेड द्वारा इस समय 2021 व 2022 टेंडर जारी किए जा रहे, लेकिन इन टेंडर की मात्रा बहुत कम है। उत्पादक मंडियों में इस समय चने की उपलब्धता बहुत कम है। किसानों व स्टॉकिस्टों अपना माल पहले ही काट चुके हैं। सरकार के पास भी चने का स्टॉक कमजोर है, जिस कारण मांग व आपूर्ति में अंतर बढ़ने लगा है। मौसम फसल के अनुकूल न होने के कारण इस वर्ष चने के उत्पादन में 20 से 25 प्रतिशत की कमी देखी जा सकती है। फिलहाल कारणों को देखते हुए यहां से चने की कीमतों में और मजबूती देखी जा सकती है। दाल मिलर्स की मांग मजबूत बनी रहने से दिल्ली चना की कीमतों में इस सप्ताह 400 से 425 रुपये प्रति क्विंटल की जोरदार बढ़ोतरी दर्ज की गई और इस बढ़ोतरी के साथ भाव सप्ताहांत में मध्य प्रदेश लाइन 6300 रुपये व राजस्थान लाइन 6350 से 6375 रुपये प्रति क्विंटल हो गई। देसी चने की तेजी के सपोर्ट व लिवाली बेहतर होने से आयातित चना में इस सप्ताह 300 रुपये प्रति क्विंटल का उछाल दर्ज किया गया है और इस उछाल के साथ भाव सप्ताहांत में 5850 रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। स्टॉकिस्टों की बिकवाली कमजोर पड़ने व दाल मिलर्स की लिवाली बेहतर होने से चालू सप्ताह के दौरान राजस्थान चना की कीमतों में 250 से 500 रुपये प्रति क्विंटल की जोरदार बढ़ोतरी दर्ज की गई है। साथ ही उत्पादक मंडियों में नए चने की आवक आवक शुरू हो गई व पुराने चने की स्टॉक न के बराबर है। उपलब्धता कमजोर पड़ने व दाल मिलर्स की लिवाली बेहतर बनी रहने से इस सप्ताह महाराष्ट्र चना की कीमतों में 300 से 450 रुपये प्रति क्विंटल का जोरदार उछाल दर्ज किया गया है। उपलब्धता कमजोर पड़ने व मांग मजबूत होने से इस सप्ताह मध्य प्रदेश चने की कीमतों में 200 से 350 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। फिलहाल उत्पादक मंडियों में आवक का दबाव न बन पाने स्टॉकिस्टों व दाल मिलर्स की मांग मजबूत बनी रहने से चालू सप्ताह के दौरान कर्नाटक चना की कीमतों में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल का सुधार दर्ज किया गया है। चौतरफा तेजी के सपोर्ट व ग्राहकी बेहतर होने से चालू सप्ताह के दौरान कानपुर चना की कीमतों में 250 रुपये प्रति क्विंटल की तेजी दर्ज की गई है और इस तेजी के साथ भाव सप्ताहांत 6225 से 6275 रुपये प्रति क्विंटल हो गई। इसी प्रकार रायपुर चना में भी इस सप्ताह 500 रुपये प्रति क्विंटल का उछाल देखा गया है और इस उछाल के साथ भाव सप्ताहांत में 6300 से 6350 रुपये प्रति क्विंटल हो गई है। चने की तेजी सपोर्ट व मांग मजबूत होने से चालू सप्ताह के दौरान चना दाल की कीमतों में 200 से 400 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। Bureau report, market times TV.